भाजपा का वो संसकारी मास्क जो आज ये देश को दिखाते हैं और बताते हैं वो आज मैं आपको यहां बताना चाहूंगी और इनका वो संसकारी मास्क उतारना चाहूंगी और आपको बताना चाहूंगी और आपका ध्यान ले जाना चाहूंगी 2017 की उस उन्नाओं की घटना पर जहां तत्कालीन भाजपा विधायक कुलदीप सिंग सेंगर दो साल तक उन्हें भाजपा प्रशासन पुलिस बचाता रहा कोई सुनवाई नहीं हुई बेटी को मुख्यमंत्री जी के घर के बाहर अपने आपको आग लगानी पड़ी एक मात्र एफायार के लिए उसके प सिता को आम्स आक्ट के तहट जेल में डलवा दिया गया और योजना बनाई गई और वहीं आप सब को याद होगा जेल के अंदर किस तरीके से पीट पीट कर हत्या कर दी गई उसके बाद जब उसका परिवार आगे की कारवाई के लिए जा रहा था तो किस तरीके से एक्सि लेकिन काम करती है बलातकारी बचाओ का मैं आपका ध्यान अब इसके बाद ले जाना चाहूंगी बिलकिस बानों गुजरात की उस बेटी बिलकिस बानों पर जो बिलकिस बानों के साथ हुआ गर्वती बिलकिस बानों का बलातकार किया गया उसकी तीन साल की बेटी और उस उसके बाद क्या होता है उसके बाद चुनाओं के कुछ समय पहले जहां बिल्किस बानों सोच रही थी कि आज मैं सुरक्षित हूं मुझे इंसाफ मिलेगा नयायाले की तरफ देख रही थी लेकिन इसी तरह साक्षों के साथ छेड़ खानी करके भाजपा सरकार ने वहां पर भी उन अपराधियों को रिहा कर दिया गया और रिहा के साथ साथ देखिए क्या कीर्तिमान स्थापित किया इनोंने कि वहां पर इनके जो विधायक और पूर्मंत्री चंद्र सिंग राव जी हैं उन्होंने आरोपियों का स्वागत फूल माला पहना कर और मिठाई खिला कर किया यह भाजपा की असलियत है यह बेटी बचाओ कहने वालों का असली चहरा है जो कहते थे बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ देखिए किस तरीके से बेटियों को बचाने का काम कर रहे हैं यह बेटियों को बचाने का काम नहीं कर रहे हैं य मैं अब आपका ध्यान उत्राखंड की उस अंकिता भंडारी पढ़ ले जाना चाहूंगी जहां इसी तरीके से अंकिता भंडारी के साथ हुआ क्या हुआ अंकिता भंडारी के साथ ये पुरा देश जानता है पुरी दुनिया जानती है अंकिता भंडारी को रिजॉट में 10,000 रुपए देने के का लालच देते हुए किसी वी आई पी गेस्ट के लिए जाने के लिए कहा जब अंकिता भंडारी ने मना कर दिया और भाजपा के नेता पुत्र ने देखा कि उनकी पॉल खुल सकती है तो अंकिता भंडारी की हत्या कर दी गई और उसके बाद और भी स्थापित करते हुए भाजपा वहां अज्यात लोग आते हैं और अंकिता के कमरे में आग लगा देते हैं आग लगाने के बाद वहां पर आज भी अगर उत्राखंड सरकार से पूछे कि कि किसके कहने से बुल्डोजर चला तो आज भी वो किसी का नाम नहीं बता पाएंग लेकिन आनन फानन में साक्षों को छुपाने के लिए रिजॉर्ट पर बुल्डोजर चला दिया गया और फिर पूरा उत्राखंड पूरा देश अंकिता के लिए लड़ा तब जाकर वहां विनोधार का बेटा पुलकितार गिरफतार हुआ उसके खिलाफ कारवाई शुरू आप बताईए इससे पहले क्या पुलकितार्या को ये पकड़ रहे थे क्या पुलकितार्या का नाम था कहीं आपको नहीं मिलेगा भाजपा सरकार उस समय भी पूलकितार्या को उस बलातकारी को उस हत्यारे को बचाने का काम कर रही थी मैं आपका ध्यान अब ले जाना चाहूंगी 36 गड़ में 36 गड़ में क्या हुआ 36 गड़ में नेता प्रतिपक्ष भाजपा के नारायन चंदेल जी नारायन चंदेल का पुत्र पलाश चंदेल उसके उपर लड़की से आदिवासी बेटी पर ये आदिवासियों के नाम पर वोट मंगते हैं लेकिन जहां आदिवासी बेटीओं को इनकी जरूरत पढ़ती है वहाँ ये उनको अपने नेताओं को अपने बलातकारी नेताओं को बचाने का काम करते हैं यहाँ पर भी वो बेटी आज कह रही है कि मेरी जान को खत्रा है उस लड़के ने पलाश चंदेल ने फिर से उस लड़की को जहासा दिया उसका जबरदस्ती गर्वपात कराने का प्रयास किया और उसके बाद वहाँ पर भी कोई भाजपानेता एक भाजपानेता निकल कर नहीं आया कि हम इस बेटी के साथ हैं हम इस आधिवासी बेटी के साथ हैं और हम इनकी लड़ाई लड़ेंगे वहाँ पर भी भाजपानेताओं के बयान बताते हैं कि उन्होंने किस तरीके से उस व्यक्ति का उस बलातकारी भाजपानेता के पुत्र का बचाओ किया अब मैं आपका ध्यान ले जाना चाहूंगी इसके बाद मेघालय पर मेघालय में भाजपानेता बेरनार्ड मार्क आप सब जानते हैं उन्होंने क्या किया उन्होंने क्या किया उनके किस तरीके के रैकिट पकड़े गए गिरफतारी हुई जब विपक्ष ने सवाल उठाए जब उस मामले में ये बात मीडिया के माध्यम से और आप लोगों के पुर्जोर तरीके से उठाने के बाद कॉंग्रेस पार्टी के लोगों द्वारा जब मामला उठाया गया उसके बाद उसकी गिरफतारी हुई और फिर देखिए जमानत पर छूट गए और भाजपा क्या करती है टिकेट देती है टिकेट देती है ऐसे व्यक्ति को जैसे कुलीप सिंग सेंगर की पतिनी को टिकेट दिया था जिलापन चायत अध्यक्ष का और ज इनको बेरनार्ड मार्क को वहां के मुख्यमंत्री के खिलाफ इन्होंने लड़ाया है यह आप सब के सामने है कि यह बलातकारियों को किस तरीके से बचाने और संरक्षन देने का काम करते हैं यह कहते हैं बेटियों को बचाते हैं बेटियों की सुरक्षा लाल के लिए से ब अधनी और करनी के फरक ये साक्षों के साथ मैं आपके सामने रख रही हूं कि ये क्या करते हैं में घाले का मुद्दा आपके सामने है कि इन्होंने उस व्यक्ति को वहां के मुख्यमंत्री कोनाड संग्मा के सामने लड़ाया है और अब किस तरीके से सत्ता की मलाई चाटने क के लिए उन्ही के साथ दो सीट लेकर पहुँच गये हैं सत्ता का सुख भोगने इन लोगों को सिर्फ सत्ता से मतलब है देश की बेटियों का आज किस तरीके से उनके अंदर भे बेटियों के अंदर घुजग्या है डरती है बेटियाह और इस के से बलातकारियों को बचा कर ये डराते हैं उन बेटियों को कि अगर आप सामने आओगी मुझ खोलोगी आवाज उठाओगी तो आपका भी वही होगा जो हात्रस में उस दलित बेटी का हुआ